नमस्कार दोस्तों आज के इस एपिसोड में हम आपसे चर्चा करेंगे लोहे के विबिन बाजारों के अंदर क्या भाव रहे आज 20 जुलाई सन 2022 लगबग एक बचकर पार्च मिनिट पर इंगट के बाव के बार में सबसे पहले हम आपसे चर्चा करेंगे मंडि गोबिदगर में 51,700 से 51,800 के बाव रहे 300 रुपे की तेजी के साथ एमदबाद में 49,600 के बाव रहे 200 रुपे की मंदी के साथ अलंग के अंदर 48,500 के बाव रहे भावनगर में 49,500 के भाव रहे बिवारी में 50,500 के भाव रहे 1,000 रुपे की गिरावट के साथ दुर्गापुर के अंदर 49,200 के भाव रहे 100 रुपे की गिरावट के साथ गाजियाबाद में 52,400 के भाव रहे 2 रुपे की यहाँ गिरावट देखने को मिली गोवा में 49,100 के बाहु रहे यहाँ 1,000 रुपे की गिरावट देखने को मिली एदरबाद में 49,500 के बाहु रहे यहाँ पर कोई भी चेंज नहीं रहा हमाचल में 50,800 के बाहु रहे 300 रुपे की तेज़ी यहाँ देखने को मिली इन दौर के अंदर 49,700 के भाव रहे 500 रुपे की गिरावट के साथ जैपुर में 51,500 के भाव रहे 200 रुपे की तेजी यहां देखने को मिली जम्मू में 52,000 के भाव रहे यहां 300 रुपे की तेजी देखने को मिली कॉलकाता में 49,900 के भाव रहे यहां 100 रुपे की तेजी देखने को मिली मुजफर नगर में 52,200 के भाव 100 रुपे की मंदी मुंबई में 49,300 के भाव बिना किसी चेंज के राइगर्ड में 47,500 के भाव रहे 800 रुपे की गिरावट राइपुल में 47,800 के भाव रहे 300 रुपे की भढ़त और राव केला में 47,400 के भाव रहे 800 रुपे की गिरावट के साथ वही स्क्रैप के जो भाव रहे MGG ओल्ड स्क्रैप के भाव 40,200 से 40,300 के भाव 300 रुपे की भढ़त के साथ मेल्टिंग स्क्रैप के एन्ड कटिंग के 45,800 के 300 रुपे की बढ़त, CRC स्क्रैप के 46,300 के बढ़त, या भी देखने को मिली, विवारी में भी 300 रुपे की बढ़त के साथ 37,800 के बहु रहे, जैपुर में भावल में कोई चेंज नहीं रहा, 42,500 के बहु रहे, और वही लुद्याना में भी कोई 11,100 के बहु रहे, ये थे विविन शेरों के इंगठ के प्राइस, उमीद है आपको हमारे शो अच्छा लगा होगा, इसी के साथ ही आज के इस एपिसोड में इतना ही देखते रहे, अजय एस्टो मनी गुरू, थैंक यू एंड गुड दे,